दोस्तों, इस बार गर्मियों में मैंने सोचा कि क्यों ना कूलर से AC में स्विच किया जाए। तो जब भी जब AC मैंने सर्च किया कि कौन सा लेना चाहिए, स्प्लिट लेना चाहिए या फिर विंडो लेना चाहिए, तो फाइनली मैंने डिसाइड किया कि अगर आप रेंट पे रहते हैं तो आपको Window AC में ही रहना चाहिए। वो इसलिए कि Split AC में जो वायर्स होती हैं या फिर जो इंस्टॉलेशन के खर्चे हैं वो बहुत ज़्यादा हैं as compare to window AC. और जब भी अगर आपको रूम शिफ्ट करना हो फिर से, तो जो Window AC है वो कहीं ना कहीं इजी रहता है आपको फिर से उसको निकलवाना और फिर से दूसरी जगह इंस्टॉल करवाना। जबकि Split AC में आपको जो वायर्स वगैरह हैं वो सारी जो है वो तकरीबन बेकार हो जाती हैं ऐसी चीज़ें, तो उसमें खर्चा ज़्यादा लगा मुझे। बाकी बिजली का शायद बराबर ही हिसाब किताब रहता होगा स्प्लिट में भी और विंडो में भी। तो मैंने जो डिसाइड किया था वो मैंने Window AC किया था और मैंने फ़र्स्ट टाइम AC परचेज़ किया तो मुझे इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं था। मैंने गूगल किया, काफ़ी सारी रिसर्च की कि क्या होना चाहिए एक अच्छे AC में, क्या नहीं होना चाहिए, कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं तो गलती हो ही जाती है, या फिर जो चीज़ें इंसान देखता है कि हाँ ये चीज़ अगर ऐसे होती तो अच्छा होता। तो आज के इस वीडियो का बनाने का मकसद यही था कि अगर आप भी AC परचेज़ करने की सोच रहे हैं तो जो मुझे लगा कि कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि एक AC में होनी चाहिए, जो कि आपको भी आ, देखना देखनी चाहिए जब भी कोई AC परचेज़ करते हैं आप, वो मैं आपको इसको वीडियो में बताऊँगा। तो मैंने Window AC परचेज़ किया था, मैं आपको बताता हूँ। ये AC है और ये डेढ़ टन AC है, थ्री स्टार है और नॉन इन्वर्टर है। अब ये जो इन्वर्टर और नॉन इन्वर्टर है इसका भी केस मैं आपको समझा दूंगा आगे, जितना मैंने पढ़ा या फिर मुझे किसी ने बताया। और देखिए क्रोमा, बहुत सारे प्रोडक्ट, मतलब हिटाची या फिर ब्लू स्टार या फिर अभी मुझे कुछ नाम याद भी नहीं आ रहे हैं, एलजी, सारे मैंने देखे। और कहते हैं कि जब दिमाग में आ जाए, और दिमाग में ये आया कि मैं एक दिन, मैंने ऑनलाइन भी देखा फ्लिपकार्ट पे, अमेज़ोन पे, दिमाग ख़राब हो गया पढ़ पढ़ के कि इतनी सारी टर्म्स होती हैं AC की कि कभी किसी में ये चीज़ नहीं है, किसी में वो नहीं है, किसी में सेम चीज़ है और फिर भी तीन तीन चार चार हज़ार का डिफरेंस है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना किसी स्टोर में जाके फिज़िकल मैं विज़िट करूं वहाँ पे जाके। तो मैं रिलायंस के स्टोर भी गया, वहाँ पे मैंने हिटाची भी देखा और उसी दिन मैं घूमते घूमते क्रोमा स्टोर पे गया। और यहाँ पे जो ये टाटा प्रोडक्ट लिखा है, बस ये नाम मैंने देखा और जो हमारे रतन टाटा जी हैं उनका फेस मुझे याद आ गया और मुझे लगा कि वो कितने डाउन टू अर्थ इंसान हैं। और मैंने बोला कि ठीक है, मुझे क्रोमा ही ख़रीदना है। इसका मुझे ये जो वाइट कलर था ये मुझे पसंद लगा। हिटाची में क्या होता है कि वो एक येलो इस वाइट होता है, वो मुझे पसंद नहीं था। लेकिन अब जब देखिए ये जो इसकी जो कॉस्ट है ये मुझे तकरीबन साढ़े अट्ठाईस हज़ार या अट्ठाईस हज़ार दो सौ इतना पड़ा था। थ्री स्टार ये AC है।
तो अब करते हैं बात कि अब लगवाने के बाद मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा और कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। शायद मैं गलत हूँ या सही हूँ, अगर मैं कुछ ऐसी चीज़ बोल रहा हूँ जो मुझे गलत लग रही है और आपके पॉइंट ऑफ व्यू से सही है तो कमेंट करके ज़रूर अपना भी जो भी फीडबैक है वो शेयर करिएगा। देखिए, सबसे पहली चीज़ कि ये देखिए, ये जो पैनल है सभी Window AC में शायद ये चाहे अगर आप हिटाची लेंगे तो उसमें यहाँ पे कुछ ऐसे जो कूलर की तरह बटन होते हैं खींचने के लिए, ऊपर करने के लिए वो दिए होते हैं। लेकिन इसमें क्या है कि ये ये पूरा एक ये प्लास्टिक का पैनल दिया हुआ है। इसको मैं या तो ऐसे कर लूँ या तो ऐसे कर लूँ, ऊपर की तरफ हवा करनी है तो ऐसे कर दूँ, नीचे की तरफ करनी है तो ऐसे कर देता हूँ। और जो अंदर ये वाला है ये तो आपको पता ही है, हॉरिजेंटल लेफ्ट टू राइट होता है स्विंग। तो ये जो बाहर के पैनल है सभी AC में होते हैं, लेकिन इसमें क्या मुझे लगा कि जब आप ये अट्ठाईस तीस हज़ार का प्रोडक्ट बना रहे हैं तो इसको बनाने में ये कंजूसी कंजूसी किस टाइप से मैं कह रहा हूँ कि हिटाची वगैरह में देखोगे या फिर ब्लू स्टार में देखोगे तो जो ये है ना, ये वाले पंखे, ये बिल्कुल आप टेढ़े कर सकते हो, बिल्कुल तिरछे हो जाते हैं ये, आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो ये बिल्कुल तिरछे हो जाते हैं, जैसे आप किसी कूलर में कर लेते हैं ना, ये तिरछे हो जाते हैं, जबकि इसमें ये पूरे का पूरा पैनल ऐसा हो रहा है। अब जब ये, अब पता नहीं क्या अच्छा सोच के बनाया था या क्या सोच थी इसके पीछे, अब जब इसको मैं इतना तिरछा कर भी देता हूँ ना तो ये हवा जो है ना फिर भी सीधी ही जाती है, इतना ये नीचे की तरफ एरिया जो है ना इसको ठंडा नहीं करता है। और मैं ये उम्मीद कर रहा था कि अगर मेरा रूम टेन बाई इलेवन का है ना तो बजाय कि वो हवा वहाँ जाए, मैं अगर मेरा बेड यहाँ पे है तो ये ये एरिया जो है वो जल्दी ठंडा हो जाए, ताकि मैं आधे घंटे में ही इतना एरिया कूल करके इसको बंद कर दूँ, ये उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको चला सकूँ। लेकिन अभी ऐसा करने पे भी ये इतना नहीं करता है, तो इसलिए ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये जो पंखे हैं ना, यहाँ पे जो एक ऐसे लगा होता है बटन ऊपर नीचे करने का, उस तरीके से ये सारे तिरछे हो जाएं और या तो ऊपर हो जाएं, आप समझ गए होंगे। ये चीज़ थी जो कि होनी चाहिए। डिस्प्ले जो है वो ये अभी आपको मोबाइल जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसमें ब्लिंक करके दिख रहा है, ऐसे ये ब्लिंक हो रहा है। आ, ये मोबाइल में ऐसा कुछ फ्रेम रेट की वजह से हो रहा है, अदरवाइज़ ये ब्लिंक नहीं कर रहे हैं एक्चुअल में, ये स्टेबल हैं, ये ऐसा दिख रहा होगा आपको। डिस्प्ले कुछ इस तरह का है, इसमें ये फ़ैन, ये मोड हैं आपके, और ये स्विंग का है, ये स्लीप मोड है, टाइमर है, fan speed, turbo, power, temperature, ये सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और दूसरा देखिए, इसमें इंस्टॉलेशन फ्री बोली थी क्रोमा वालों ने कि इसकी इंस्टॉलेशन फ्री होगी, लेकिन फ्री का है कि वो बंदे आए थे, वो इसमें ये भी बड़ी दिक्कत वाली बात है। देखिए एक मीटर तार देते हैं AC में कि यार इतनी कंजूसी भी क्यों, कम से कम तीन मीटर तो दे दो, जो बंदा नीचे स्विच तक पहुंचानी हो वायर तो वो तो कर दो। अब इंस्टॉलेशन वाले बंदे आए उन्होंने ना तो जो कॉयल होती हैं अंदर उन पे ना कोई स्प्रे किया, क्योंकि करते हैं स्प्रे। मैंने यूट्यूब पे किसी का वीडियो देखा था, फ्लिपकार्ट का कोई बंदा आया था तो उसने पहले स्प्रे की थी। अब इसमें ऐसी कोई स्प्रे नहीं की है क्रोमा वालों ने। अब ये आ, करते हैं या नहीं करते हैं वो पता नहीं, लेकिन नहीं की है इसमें। दूसरा एक चीज़ और ध्यान में रखिएगा जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ये इस AC का रिमोट है, ये इसका रिमोट है। तो रिमोट जो है वो कहीं ना कहीं मुझे लगा कि डिस्प्ले वाला रिमोट होना चाहिए, और होना इसलिए चाहिए, और साथ में जो ग्लोइंग बटन होते हैं ना, शायद वो हो तो और भी अच्छा हो, डिस्प्ले प्लस ग्लोइंग बटन। इसलिए क्योंकि देखिए अगर आप वहाँ पे सो रहे हैं और आपका AC वहाँ पे लगा हुआ है तो बार बार उठ के देखो कि कितना टेम्परेचर है या कौन से मोड पे है अभी AC, अगर आपको टाइमर लगाना है, ये सारी चीज़ें। फिर या तो टॉर्च जला के भाई AC को देखते रहो कि कौन सा बटन किधर है, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो ये बड़ी दिक्कतों वाली काम है। मतलब AC अगर आपको लेना है तो डिस्प्ले वाला रिमोट भी होना चाहिए, जो मुझे लगा कि ये कमियां हैं। और दूसरा देखिए, अगर मैं इसकी कंजम्पशन की बात करूं इलेक्ट्रिसिटी की, तो ये थ्री स्टार है और Non Invertor AC है। तो ये एक घंटे में अगर मैं इसको टर्बो मोड में चलाता हूँ तो ये डेढ़ डेढ़ यूनिट जो है वो कंज्यूम करता है। इसके अलावा अगर मैं इसको एनर्जी सेविंग मोड पे चलाऊं तो ये एक से कम यूनिट खर्च करता है एक घंटे में। अब जो इन्वर्टर या नॉन इन्वर्टर का फ़र्क है, वो Invertor AC जो है वो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पे। तो ये सोच के मत चले जाइए कि भाई टेक्नोलॉजी नहीं आ गई है, मुझे हमेशा नई में ही रहना है। तो उस चक्कर में क्या होता है कि कई बार जो इंसान होता है वो ज़्यादा पैसे खर्च कर देता है। अब अगर आपको Invertor AC अगर आप सोच रहे हैं तो वो उस केस में काम आता है कि अगर आपका AC बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है, मतलब पूरी, कई लोग क्या होता है कि पूरी पूरी रात चला के रखते हैं AC को, या फिर दिन में भी आपके छः सात घंटे या तीन चार घंटे लगातार चलता रहता है। उस केस में जो Invertor AC है वो आपके काम आ सकता है, क्योंकि Invertor AC कंप्रेसर को बंद नहीं होने देता है। जो भी टेम्परेचर मेंटेन वो कर लेता है, उसके बाद वो कंप्रेसर को बंद नहीं करता है। उसकी वजह से क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी कम कंज्यूम होती है, उतना ज़्यादा फ़र्क भी नहीं होता है। तो अगर आपका यूज़ ऐसा है कि आपको बहुत ज़्यादा देर चलाना है, पूरी रात भर चला के रखना है आपको, तो आप Invertor AC में जाइए। इसके अलावा अगर आपको आ, मतलब यूज़ ऐसा है कि रात को एक दो घंटे चला लिया या दिन में एक दो घंटे चला लिया, तो आप जो है वो नॉन इन्वर्टर में रहिए। प्राइस का जो है वो आपको चार से पाँच हज़ार का डिफरेंस मिल जाएगा, तो आपको चार पाँच हज़ार रुपये भी आपके बच रहे हैं इस केस में। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि एक Window AC लेते टाइम आपको ध्यान में रखनी चाहिए।
बाकी एक चीज़ और मैं शेयर करना चाहता हूँ कि इंस्टॉलेशन के टाइम आपको क्या चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए। तो जब इसको मैंने इंस्टॉल करवाया था तो ये कारपेंटर का काम मैंने अलग से करवाया था, उसके पाँच सौ रुपये उसने अलग से लिए थे। और जो लोग इंस्टॉल करने आए थे उन्होंने तो बस कुछ नहीं, जब ये जगह बना दी कारपेंटर ने तो बस यहाँ पे स्क्रू लगाए और ये पैनल यहाँ पे डाल दिया और उसके बाद ये काम हो गया। और ना कोई स्प्रे किया अंदर कॉइल्स वगैरह पे कुछ नहीं। और यहाँ पे जो मैं कह रहा हूँ कि ध्यान क्या रखना है आपको, बहुत गैप रख देते हैं। ये देखिए आपको दिख रहा होगा लाइट आ रही है बाहर से। अभी ये कम है क्योंकि मैंने बाहर से इसमें जो थर्मल होता है वो मैं लेके आया था और वो मैंने यहाँ पे बाहर की तरफ से डाला हुआ है। तो अदरवाइज़ क्या होता है कि जैसे ये छोटे छोटे गैप है ना, इनमें से मच्छर बहुत ज़्यादा आते हैं बाहर से और आपकी जो मतलब सारा एक्सपीरियंस ही ख़राब हो जाता है। तो इंस्टॉलेशन के बाद उन लोगों से थोड़ा बोलिए कि इसको अच्छे से करिए और नहीं तो आपको ये ऐसी चीज़ें सेटअप वगैरह करते रहना पड़ेगा। तो ये छोटी छोटी दरारें ये इधर से या फिर इधर से, ये आप अच्छे से फिल करवा लीजिएगा। हालांकि इसमें मैंने स्टेबलाइज़र नहीं लगवाया है क्योंकि मेरे इलाके में लाइट इतनी फ्लक्चुएट नहीं होती है और जो स्टेबलाइज़र होता है वो आपका वो AC को सेफ रखता है जबकि आपकी जब आपकी लाइट कम ज़्यादा होती है। मैंने सिर्फ ये MCB लगवाया हुआ है, लेकिन आप ऐसा रिस्क मत लीजिएगा, स्टेबलाइज़र लगवा लीजिएगा। और जो वायर है वो बहुत कम डाली होती है AC में। तो जो इंस्टॉलेशन वाले बंदे आए थे, मुझे उम्मीद थी कि मैं ये सोच रहा था कि ये सब कुछ करके देंगे, लेकिन जस्ट उन्होंने यहाँ पे वो अपना एक्सटेंशन डाल के इसको चेक करवा दिया और इसको ऑन ऑफ कर के मुझे दिखा दिया कि हाँ जी हाँ चल रहा है, बस ठीक है। तो मैंने बोला कि ठीक है यार, इसको नीचे स्विच तक आप लगा के दे दो। तो वो कह रहा है कि ये हमारी इंस्टॉलेशन में नहीं होता है। मैंने कहा वैसे कर दो, तो वो पाँच सौ रुपये मांग रहा था। तो मैंने उसको बोला कि ठीक है आप लोग जाइए, मैं कहीं और से करवा लूँगा। तो फिर उसके बाद ये जो वायर है, ये मैं दो मीटर वायर जो है वो मुझे साठ रुपये की पड़ी थी, ये मैं अलग से लेके आया और मैंने कोई बाहर से इलेक्ट्रीशियन पकड़ा, उसने सौ रुपये लिए और ये काम जो था वो कर दिया है। कूलिंग के मामले में ठीक है, उतना बुरा भी नहीं है, थोड़ा नॉइज़ करता है। नॉइज़ का मुझे आइडिया नहीं है कि सारे AC ऐसे ही करते हैं या फिर यही ऐसा करता है। और इंस्टॉलेशन का मैंने बता दिया। और अगर आप नया घर बना रहे हैं तो ये चीज़ थोड़ी ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ये 66 सेंटीमीटर बाई 43 सेंटीमीटर है और मुझे काफ़ी इसमें काट छांट करनी पड़ी थी यहाँ पे खिड़की की, ये यहाँ से नीचे से काटनी पड़ी थी, ऊपर से जगह बनानी पड़ी थी। तो अगर आप नया मकान बनाते हैं तो उस टाइम इन चीज़ों का ध्यान रखिए, अपना स्पेस लेके चलिए। और बात करूं अगर सर्विस की, तो क्रोमा की सर्विस इतनी भी कोई ख़ास नहीं लगी। अभी इसमें से होता ये है कि जब भी मैं इसको अगर दिन में तीन चार बार चला रहा हूँ तो उसमें से एक आधी बार ऐसा होता है कि इसमें से बहुत गंदी स्मेल आती है। जब भी इसको स्टार्ट करता हूँ मैं तो एक या दो मिनट के लिए बहुत ही गंदी स्मेल आएगी, जैसे सॉक्स में से स्मेल आती है वैसी स्मेल आती है। तो जो उनका टेक्नीशियन आया वो इतना मतलब अनप्रोफेशनल था, एकदम से आया और फटाफट ये पैनल पकड़ा और उखाड़ दिया, और जो इसके यहाँ से छोटे छोटे से एक लॉक होते हैं वो भी टूट के नीचे गिरे। तो मैंने उसको बोला भाई यार ऐसा मत कर, किसी की मेहनत की कमाई है और मतलब इतना वो करवाया हुआ है तो थोड़ा ध्यान से इसको करो। तो दो तीन दिन बाद आता है, जब भी आप कस्टमर केयर पर कॉल करते हैं उसके दो तीन दिन बाद जो है वो टेक्नीशियन आपके यहाँ पे आते हैं। तो इस तरह की सर्विस है। अब देखता हूँ कि ये स्मेल जो है वो आना बंद हो जाती है कुछ दिनों बाद या नहीं। हो सकता है कि नए AC ऐसा ही करते होंगे। अगर आपका भी कोई ऐसा एक्सपीरियंस रहा है तो कमेंट करके ज़रूर शेयर करिएगा। तो इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन थी। अगर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे किसी नए वीडियो में। Thank you.